नमस्कार। नींद को बेहतर बनाने के लिए बहुत मददगार होती है घी। जी हाँ, लेकिन इसको कैसे इस्तेमाल करना है हमें सोने से पहले, ये जानना बेहद इम्पोर्टेंट है। तो यही हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। देसी घी आपके स्वास्थ्य के लिए कितना फ़ायदेमंद है ये आप सभी जानते हैं, क्योंकि इसके लिए देवी देवता भी तरसते हैं। हवन से लेकर के सारे कार्य में आप देखेंगे पूजा के तो इस्तेमाल किया जाता है दूध, दही और घी का। ये आपको कई सारी गंभीर बीमारियों से बचाने के साथ ही कई तरीके से फ़ायदा पहुंचाने का कार्य करता है। आमतौर पर लोग इसका सेवन खुद को मजबूत बनाने और लंबे समय तक स्वस्थ रखने के लिए करते हैं, यानी कि घी का इस्तेमाल। लेकिन क्या आप जानते हैं कि घी आपकी नींद को भी बेहतर बनाने का कार्य करता है, जिसकी मदद से आप खुद को ज़्यादा ऊर्जावान महसूस करा सकते हैं। जी हाँ, आप सभी को ये जान करके हैरानी हो सकती है, लेकिन ये सच है कि घी आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के साथ ही आपकी नींद को भी बेहतर बनाने में मददगार है। अब आपका सवाल ये होगा कि घी नींद को बेहतर बनाने के लिए कैसे मददगार है और अगर है तो इसका इस्तेमाल कैसे किया जाना चाहिए। तो इसके लिए आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से इसी बारे में पूर्णतः बताने जा रहे हैं कि किस तरीके से आपको इस्तेमाल करके इसका लाभ प्राप्त करना है। जी हाँ, घी हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और वो इसलिए है क्योंकि इसमें भारी मात्रा में पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो कि आसानी से हमारे शरीर में अवशोषित हो जाते हैं। ऐसे ही घी बच्चों से लेकर के बड़ों तक के लिए एक अच्छा विकल्प है, जिसकी मदद से आप आसानी से खुद को स्वस्थ रख सकते हैं। घी सर्दियों में लोग ज़्यादा लेना पसंद करते हैं क्योंकि ये लंबे समय तक गर्म और ऊर्जावान बनाए रखने में मदद करता है। वहीं पर ये नींद के लिए अलग-अलग तरीकों से कार्य करता है। आप घी को मालिश और सेवन दोनों तरीकों से बेहतर नींद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको फ़ायदा होगा। बेहतर नींद के लिए कैसे फ़ायदेमंद होती है घी, ये समझ लीजिए, फिर हम समझेंगे इसके असर को और कैसे इस्तेमाल करना है इस बात को। आप देख रहे हैं jeevan raksha चैनल। जी हाँ, कई शोधों में ये बात सामने आई है जिसमें ये पाया गया है कि घी हमारे पूर्ण स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है, जो हमें कई सारी बीमारियों से बचाने में मददगार है। लेकिन लोग इस बात से अनजान हैं कि कैसे घी नींद के लिए फ़ायदेमंद है। तो आपको हम बता दें कि घी में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपको राहत देने के साथ ही आपके मूड को बेहतर बनाते हैं, जिसकी मदद से आपकी नींद को बढ़ावा मिलता है। इसके साथ ही ये आपके दर्द को भी शांत करने में मदद करता है। ऐसे ही नींद के लिए जब आप इसके इस्तेमाल के लिए जा रहे हैं, यानी कि घी के इस्तेमाल के लिए, तो आप इसके सीमित मात्रा का इस्तेमाल कीजिए या फिर आप घी के साथ अपने शरीर की मालिश अच्छे तरीके से कीजिए, जिससे आपको तनाव मुक्त होने के साथ ही बेहतर नींद मिल सकेगी। घी का सेवन कैसे करना है आपको जो कि नींद के लिए असरदार हो, तो अक्सर लोगों को रात का भोजन या फिर खाना खाने के बाद कई तरह की समस्याएं होने लगती हैं, जिसके कारण उनकी नींद बुरी तरह से प्रभावित होती है। इसके कारण लोग सुबह उठने के बाद भी तनाव और थके हुए महसूस कर रहे होते हैं। तो वहीं पर जब आप अपनी डाइट में घी को शामिल करते हैं तो इससे आपको भोजन के साथ किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती है। जब आप भोजन के घी का सेवन करते हैं उसमें डाल करके, तो ये आसानी से आपके भोजन को पचाता है, जिसकी मदद से आपको एसिडिटी, पेट दर्द या फिर उल्टी की समस्या नहीं होती है, जिसकी मदद से आप आसानी से सुकून भरी नींद ले सकते हैं और पूरी रात खुद को भरा हुआ महसूस करते हैं, रिलैक्स महसूस करते हैं। इसके अलावा घी में ऐसे गुण होते हैं जो आपको आसानी से नींद लाने में मदद करते हैं, तो इसलिए घी का इस्तेमाल आपके लिए बेहतर हो जाता है। बेहतर नींद के लिए घी से मसाज भी आप कर सकते हैं। दूध में घी डाल करके पियेंगे तब भी नींद अच्छी आएगी और इससे मसाज करना तो और ज़्यादा फायदेमंद है। मसाज करने से आपके मांसपेशियों को काफ़ी हद तक राहत मिलती है और वो पूरी तरीके से तनाव मुक्त हो जाती हैं। इतना ही नहीं, नियमित रूप से मसाज आपकी रोजाना की होने वाली चिंता को भी दूर करती है, जो आपकी नींद को बढ़ावा देने में मददगार होती है। ऐसे ही घी से मालिश करने से आपकी नींद को बढ़ावा मिलता है और आप रात की नींद की गुणवत्ता को बेहतर बनाने का आ, समय पा सकते हैं। इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप आसानी से घी की मदद से अपनी नींद को बेहतर बना सकते हैं। आप अपने तलवों पर रोज़ाना मालिश करके बेहतर नींद पा सकते हैं। जी हाँ, आप रोज़ाना अपने तलवों पर पंजों की मालिश गुनगुने घी के साथ कीजिए, इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। साथ ही साथ आपका मूड बहुत बेहतर होगा इसकी मदद से। जिन लोगों को जोड़ों या फिर मांसपेशियों के दर्द के कारण नींद नहीं आती है, उन लोगों के लिए घी बहुत ही फ़ायदेमंद विकल्प होता है, जिसकी मदद से आप आसानी से नींद ले सकते हैं। जिन लोगों को जोड़ों या फिर मांसपेशियों में दर्द रहता है, उन लोगों को अपने प्रभावित हिस्से यानी कि जहां पर दर्द है उस जगह पर घी को गुनगुना करके करीब 20 मिनट तक मालिश करनी चाहिए। इससे उनके दर्द की समस्या जो है वो सोल्व हो जाएगी, जिसकी वजह से नींद अच्छी आती है। इससे आपके पेट में जलन, अपच की समस्या, चिंता है तो वो भी दूर होती है। इसके अलावा नोज़ में यानी कि नाक में डालते हैं तो खर्राटे की समस्या से छुटकारा मिलता है। रात को सोते समय जो खर्राटे आते हैं। तो सवाल सबसे महत्वपूर्ण ये कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करें। आप इसे एक तेल की तरह आसानी से नींद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आप घी से मालिश तब करें जब आपके सोने का समय नज़दीक आ गया हो, यानी कि बेड पर सोने के लिए जाते हैं उसी वक्त आप घी से मालिश कीजिए। सबसे पहले आप घी को हल्का गुनगुना करके अच्छी तरह से पिघला लीजिए। इसके बाद अगर आप खुद की नींद को बेहतर तरीके से लाने की कोशिश कर रहे हैं तो अपने तलवों पर गुनगुना घी लगाइए। आप करीब 20 मिनट तक अपने दोनों तलवों पर घी के साथ मसाज कीजिए। इसके अलावा आप अपने पैर के पंजों पर भी बीच-बीच में मालिश कीजिए, इससे आपको ज़्यादा राहत मिलने में मदद मिल जाएगी। इसके अलावा तलवों पर मालिश की मदद से आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन बेहतर हो जाता है और आपकी नसें अच्छे तरीके से खुल जाती हैं। इसके साथ ही आपके मूड को बेहतर करने के लिए तलवों पर घी से मालिश करना बेहतर विकल्प हो जाता है। जिन लोगों को जोड़ों या फिर मांसपेशियों में दर्द रहता है उन लोगों के लिए भी घी गुनगुना करके मालिश करना बहुत फ़ायदेमंद रहता है। इसके अलावा जिन लोगों को बहुत ज़्यादा तनाव और चिंता के कारण नींद नहीं आती है, उन लोगों को तलवों समेत अपने पूरे शरीर में घी से मालिश करवानी चाहिए। इससे मूड बेहतर होगा, चिंता दूर होगी और बेहतर नींद आसानी से आ सकेगी। तो सोना सोने से कीमती है, ये जान लीजिए। जो सोता नहीं आप जानते हैं कि उसको कौन कौन सी बीमारी होती है। सबसे पहले तो माइंड पर से कंट्रोल ही ख़त्म हो जाता है अगर आपको नींद अच्छी नहीं आती है तो। तो सबसे अच्छी नींद लेना बहुत ज़रूरी है और उसमें ये मददगार है। तो करना क्या है, साधारण भाषा में आपको कहें तो आपको घी का इस्तेमाल दूध में थोड़ा सा डाल करके रात में पीने में करना है और इसी से बॉडी की मालिश करके और सो जाना है। पैर के तलवों में स्पेशली आपको ज़रूर लगाना है। अगर जोड़ों में दर्द है तो थोड़ा गुनगुना करके वहाँ पर 20 मिनट तक मालिश कर दीजिए, आप बेहतरीन नींद पाएंगे, दर्द से भी राहत पाएंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी नॉलेजफुल वीडियोज के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। फिलहाल विदा लेते हैं इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक खुश रहें, आनंदित।